अच्छी सेहत के लिए किस तरह का नमक और कितनी मात्रा में खाना चाहिए? नमक हमारे खान पान में सोडियम का सबसे प्रमुख सोर्स है। हमारे शरीर को कई तरह की प्रक्रियाओं के लिए सोडियम की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है। कोशिकाएं ठीक से काम करें, शरीर में मौजूद फ्लूइड्स यानी कि तरल पदार्थ और इलेक्ट्रोलाइट्स संतुलित रहे और ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहे, ये सब काम सोडियम की वजह से ही मुमकिन हो पाते हैं। इसलिए सोडियम हमारे शरीर का एक बहुत ही ज़रूरी हिस्सा है। लेकिन फिर आखिर नमक क्या है और ये आखिर चीज़ है क्या? नमस्कार दोस्तों, नमक हमारे डेली लाइफ में बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आज का ये वीडियो नमक पर ही है। आखिर कौन सा नमक खाया जाए जिससे हम हेल्दी रहें और सोडियम की पूरी क्वांटिटी हमें मिल सके। हमारे शरीर को जितने सोडियम की ज़रूरत होती है उसका 90 फ़ीसदी हिस्सा टेबल salt या आम नमक से पूरा होता है। साइंटिफिक लैंग्वेज में इसे सोडियम क्लोराइड भी कहते हैं। WHO स्वस्थ लोगों को रोज़ाना पाँच ग्राम से कम नमक खाने की सलाह देता है। ये करीब करीब एक चम्मच के बराबर हुआ। लेकिन भारत में सरकारी आंकड़ों के मुताबिक यहाँ लोग रोज़ाना 11 ग्राम नमक तक खा लेते हैं, जो WHO की सलाह से बहुत ही ज़्यादा है। नमक ज़्यादा खाने से आखिर नुकसान क्या है? किसी भी उम्र में ज़्यादा नमक खाना आपके ब्लड प्रेशर को बढ़ा सकता है। इसके अलावा आपके खान पान में नमक अधिक होने के और भी बहुत से खतरे हैं। दिल की बीमारी, गैस्ट्रिक कैंसर और मस्तिष्क में ब्लड सर्कुलेशन पर इसका नेगेटिव असर पड़ सकता है, यानी दिमाग की कोई भी नस फट सकती है या फिर ब्लड क्लॉट्स बन सकते हैं। लेकिन हम ये भी जानते हैं कि खान पान में नमक की खुराक कम करके ब्लड प्रेशर के स्तर को सुधारा जा सकता है और इन बीमारियों के जोखिम को कम किया जा सकता है। किस तरह के नमक से सबसे कम सोडियम किस नमक में होता है? बाजार में कई तरह के नमक उपलब्ध हैं जिनका इस्तेमाल करके भोजन को अधिक जायकेदार बनाने की कोशिश की जाती है। नमक की इन तमाम किस्मों में सबसे सेहतमंद नमक वही है जिसमें सबसे कम मात्रा में सोडियम हो। दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में नमक तैयार करने के बहुत ही अलग-अलग तरीके शामिल हैं। रंग और स्वाद के आधार पर कई तरह के नमक होते हैं। रिफाइंड नमक या आम नमक सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाने वाले नमक में से एक है। इसमें 97 से 99 फीसदी सोडियम क्लोराइड होता है। ये इस कदर रिफाइंड होता है कि इसमें कोई भी अशुद्धि नहीं होती, लेकिन पोषक तत्वों के लिहाज से ये बहुत बढ़िया भी नहीं माना जाता। नमक आने वाली बाढ़ को भी रोक सकता है। जी हाँ, जैसे सी salt का उदाहरण लें, ये समंदर के खारे पानी को वाष्पीकृत करके तैयार किया जाता है। ये रिफाइंड नहीं होता और इसमें अधिक खनिज लवण होते हैं। इसके अलावा इसमें काफ़ी आयोडीन भी होता है जो हमारे शरीर के लिए अच्छा है। समुद्री नमक में आम नमक की तुलना में 10 फीसदी कम सोडियम होता है। ठीक इसी तरह हिमालय से निकाले जाने वाले गुलाबी नमक में भी सोडियम कम होता है और इसमें मैग्नीशियम और पोटेशियम जैसे खनिज लवण होते हैं।
सेल्टिक salt या ग्रे salt में भी सोडियम की मात्रा कम होती है और दूसरे खनिज लवण इसमें प्रचुर मात्रा में होते हैं। ये नमक इतना प्राकृतिक होता है कि इसमें कोई भी बाहरी चीज़ नहीं मिलाई जाती है। कम सोडियम वाला नमक बाजार में लाइट salt या लो सोडियम salt के नाम से बिकने वाला नमक होता है, जो मार्केट में होता है, जिसमें सोडियम की मात्रा 50 फीसदी तक कम होती है। इसके साथ ही पोटेशियम salt के नाम से उपलब्ध नमक भी सोडियम नहीं होता, या तो होता है तो नाम मात्र ही होता है। इस तरह का नमक उन लोगों के लिए एक समाधान है जिन्हें ज़्यादा नमक खाने की आदत होती है। हालांकि यह नमक डॉक्टरी सलाह पर ही खाना चाहिए। इसे तब खाना चाहिए जब आपको कुछ विशेष बीमारी हो, क्योंकि इसे खाने से आपकी डाइट में पोटेशियम की मात्रा जो है वो काफ़ी बढ़ जाती है। क्या खाने की मेज पर से नमक को हटा देना इतना ही काफ़ी है? आवश्यकता से अधिक नमक खाना सेहत के लिए उचित नहीं है। ऐसे में अपने नमक के प्रकार को चुनने से ज़्यादा अहम यह है कि इसकी मात्रा पर कैसे नियंत्रण किया जाए। ये भी ध्यान रखने वाली बात है कि हमारी डाइट में नमक सिर्फ पके हुए खाने से ही नहीं पहुंचता। ऐसे कई उत्पाद हैं जिनमें नमक की भारी मात्रा मौजूद होती है। ऐसे में अगर इन उत्पादों को आवश्यकता से अधिक खाया जाए तो इससे हमारी सेहत को बहुत ही नुकसान पहुंचता है। फिर चाहे हमने रोज़मर्रा के खाने में नमक की मात्रा कम ही क्यों न कर दी हो। अमेरिकी खाद्य एवं ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन के मुताबिक हमारी डाइट में सोडियम की 70 फीसदी से अधिक मात्रा पैकेट बंद खाद्य सामग्रियों और तैयार खाद्य सामग्रियों से आती है। इन चीज़ों में बड़ी मात्रा में रेडीमेड सॉस हो गए, सोयाबीन के सॉस की है जिनमें नमक बहुत ज़्यादा होता है। स्वाद से समझौता किए बगैर नमक को आखिर हम अपने डेली रूटीन में कम कैसे करें? नमक से जुड़ी इन तमाम बातों को जानने के बाद हम अपनी डाइट में से नमक की मात्रा को कम करने के लिए कुछ तरीके अपना सकते हैं। पहले से तैयार खाने और कमर्शियल सोर्सेज से बचें। नमकीन स्नैक्स खाने की जगह उस स्नैक्स को खाएं जिनमें नमक नहीं होता, जैसे नेचुरल नट्स, फल, सोयाबीन की फलियां और नमक के बिना घर पर बना हुआ। पैकेट बंद खाने की चीज़ों को ध्यान से देखें जिसमें नमक एवं मोनोसोडियम ग्लूटामेट हो, उन्हें न खाएं। खाने में नमक की जगह मसालों और खुशबूदार जड़ी बूटियों को डालें जिससे खाने का जायका बढ़ेगा। खाना पकाने के तरीकों जैसे उबालने समेत अन्य तरीकों की अपेक्षा वाष्पीकरण, पेपिलोटे कुकिंग यानी कि कागज़ में लपेटकर भाप से पकाने की विधि और सेकने से खाने का स्वाद बना रहता है। ऐसे में खाने में ज़्यादा नमक डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं रहती। लेकिन हमें ये याद रखना चाहिए कि हम सोडियम के बिना भी नहीं जीवित रह सकते। ये संभव है कि अपनी डाइट में से टेबल salt या ज़्यादा सॉल्टी उत्पादों को हटा दिया जाए, क्योंकि ब्रेड और चीज़ जैसे तमाम उत्पाद ऐसे हैं जिन्हें बनाए जाते वक्त नमक का इस्तेमाल ज़रूर होता है। हालांकि डॉक्टरी सलाह के बगैर डाइट में बेहद कम नमक या फिर सोडियम लेने से साइड इफेक्ट भी सामने आ सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, इससे सोने में दिक्कतें आएंगी, सोडियम की कमी और किडनी स्टोन बनने का जोखिम सामने आ सकता है। इस वजह से अपने खान पान में से नमक की मात्रा को कम करना चाहिए और ऐसी चीज़ों को खाने से बचना चाहिए जिसमें अत्यधिक नमक हो। लेकिन डॉक्टरी सलाह के बगैर नमक को अपनी डाइट से बिल्कुल भी हटाना नहीं चाहिए, ये हमारे लिए बहुत ही घातक हो सकता है। तो ये थी जानकारी कि हमें कौन सा नमक चुनना है, कितनी मात्रा में नमक खाना है। तो दोस्तों, आप अपनी डेली रूटीन में कौन सा नमक यूज़ करते हैं कमेंट में ज़रूर बताएं। और ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए please like, share and subscribe. हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।